हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मजे में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव थॉट आपकी लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करता है, राइट? और आज के इस रीडिंग में हम देखेंगे आपके पर्सन की इस वक्त की फीलिंग्स, आपके लिए वो क्या सोच रहे हैं, क्या बात या वो क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, आपसे क्या बात करना चाहते हैं और आज दिन भर आपके रिश्ते में क्या हो सकता है, ठीक है। आपके पर्सन की तरफ से लव मैसेज भी देखेंगे और एंड में आपके लिए एंजल गाइडेंस भी देखेंगे, ठीक है। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वक्त इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक करने से एनर्जीज एक्सचेंज हो जाती है। जो मैसेज दीजिए यूनिवर्स, वीडियो को एंड तक जरूर देखना है, ठीक है। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी, कॉल कैसे बुक करनी है। तो मैसेज दीजिए यूनिवर्स, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की इस वक्त मॉर्निंग की फीलिंग्स मेरे व्यूअर्स के लिए क्या है, इस वक्त क्या सोच रहे हैं। ये पर्सन बहुत टेंशन में है और इनका दिल करंट में इनको कह रहा है कि तुझे एक मतलब सब कुछ छोड़ छाड़ कर कहीं जाना चाहिए, तुझे किसी के कांटेक्ट में नहीं रहना है, ना तेरे पर्सन के, ना तेरे घर वालों के, ना मतलब अगर ये ऑफिस जाते हैं अपने कलीग्स, अपने दोस्त, कोई नहीं चाहिए इनको। ये पर्सन इतना परेशान है अपनी जिंदगी में कि इनको सबको छोड़कर भाग जाने का दिल इस वक्त कर रहा है। इनका दिल करंट में कह रहा है कि अगर ये आपसे भी मिलने के बारे में सोचे, अगर ये आपको भी कुछ भी कहने की बात करे, कुछ भी क-, कुछ भी प्रूफ करने की कोशिश करे, आप इनको जो कि सीरियसली अब ले नहीं रहे हो, ठीक है। ये पर्सन आपके लिए जितना सेंसिटिव है और जितना आपको खोने से डरते हैं, उतना डर आपके अंदर नहीं है इस पर्सन को लेकर। अब इनको ये लग रहा है, इनको जैसे कि आपको प्रूफ करना है कि ये पर्सन आपको कितना पसंद करते हैं। आपके बिना रहना इस पर्सन का बहुत मुश्किल है। बार बार आपके विजन्स इनको आ रहे हैं, ठीक है, लेकिन आप इस पर्सन को जो कि सिर्फ और सिर्फ जैसे कि होता है ना सेल्फ सेल्फिश समझते हो, अपने बारे में सोचना और जो कि सिर्फ अपने मन का जैसे करना, आपको ऐसा लगता है कि ये पर्सन सिर्फ अपने बारे में सोचता है और जो कि आपके लिए कुछ करना ही नहीं चाहता। लेकिन इनको लगता है कि अगर ये सच में इतने सेल्फिश होते तो ये आपके लिए इतना पागल नहीं होते और ये आपके लिए इतना एफर्ट्स नहीं लगाते। रिसेंट पास्ट में इस पर्सन ने आपको हंड्रेड परसेंट आपसे मिलने की कोशिश की होगी, आपको कुछ प्रूव करने की कोशिश की होगी, जो कि आपने कंप्लीट डिनाइड कर दिया। आपने इस पर्सन को डायरेक्टली, पहले तो आपने इनको मना किया, ठीक है, इनको सेल्फिश बोला, इनके ऊपर गलत सलत कुछ भी ऐसे ऐसे ब्लेम किए जो आपके पर्सन से बर्दाश्त नहीं हुए और जो कि आपने इस रिश्ते में जाने से मना कर दिया, आपने इस रिश्ते को स्वीकार करने से मना कर दिया, क्योंकि आपके पर्सन की जो भी सिचुएशन थी उस सिचुएशन में आप अपने पर्सन को जैसे कि तैसे मतलब स्वीकारना नहीं चाहते, ठीक है। हंड्रेड परसेंट सिचुएशन कुछ ऐसी होगी जो कि आप उसको उसके साथ मैनेज नहीं कर पाते, ठीक है। मतलब अगर इनके घर वालों की प्रॉब्लम है तो आप इनको इनके घर वालों के साथ मैनेज नहीं कर पाओगे। अगर को, अगर कोई थर्ड पार्टी रोमांटिक है तो आप इनको थर्ड पार्टी के साथ मैनेज नहीं कर पाओगे। और अगर इनका कुछ फाइनेंस का कुछ प्रॉब्लम है तो जैसे कि आपके घर वालों को अगर इनके फाइनेंसेस से प्रॉब्लम है, अगर इस पर्सन की जॉब अच्छी नहीं है, कुछ भी हो सकता है फाइनेंसेस को लेकर, करियर इस पर्सन का अच्छा नहीं है, हो सकता है कि इनके घर वाले पहले इनको फोर्स कर रहे हैं, पहले अपने करियर पे फोकस कर, बाद में तुझे जो करना है वो कर। तो ये पर्सन आपसे कुछ टाइम मांग रहे होंगे कि दो तीन साल दे मुझे और एक बार मेरा करियर सेट हो जाए फिर मैं तुझे अपना लूंगा, ठीक है। तो ये जो भी रीजंस आपको दे रहे हैं ना, वो सारे रीजंस जो कि आपको मतलब मानने ही नहीं है। आपको बस इतना है, अगर तू मुझे अपनाना चाहता है तो अभी के अभी, ठीक है, और अगर तू मुझे अभी नहीं अपना सकता तो मैं फ्यूचर का इंतजार नहीं कर सकती। इसी वजह से आपने इस पर्सन को रिजेक्ट किया है, ठीक है। आपको जो भी बातें हैं, जो भी कंडीशन है, वो आपके पर्सन इस वक्त भी नहीं मान पा रहे हैं, इसलिए इनका जो कि सब कुछ छोड़ छाड़ कर जान देने का दिल कर रहा है। आपको अभी अपना प्यार भी प्रूफ नहीं करना चाहते, ठीक है। यहाँ पे इल्यूजन है, इनको बहुत ज्यादा डरावने डरावने इल्यूजन्स आने लगे हैं खुद को लेकर, आपको लेकर, आपके रिश्ते को लेकर। इनको कुछ ऐसे ड्रीम्स आ रहे हैं जिस ड्रीम्स में आप दोनों एक दूसरे के साथ कुछ बुरा कर रहे हो, ठीक है। आप इनको जैसे कि मार रहे हो, इनके ऊपर हाथ उठा रहे हो, आपके पर्सन को भी जैसे कि अपने आप को बचा रहे हैं, या तो इनको भी गुस्सा आ रहा है, ये भी आपके ऊपर हाथ उठा रहे हैं। यहाँ पे कुछ डरावने, कुछ हॉरर ड्रीम्स भी आ रहे हैं, जिन हॉरर ड्रीम्स में जैसे कि आपके पर्सन का घर जल रहा है, इनकी जिंदगी जैसे कि तहस नहस हो रही है, या तो इनके ऑफिस में आग लग रही है, इनके घर में आग लग रही है, ऐसे कुछ इनको ड्रीम्स आ रहे हैं, ठीक है। और कुछ ड्रीम्स ऐसे भी है जिसमें कि इनको इनका कर्मा मिल रहा है। आपके साथ जो इस पर्सन ने चीटिंग करी, धोखाधड़ी करी, वो धोखे की पनिशमेंट आपके पर्सन को मिल रही है, ठीक है। इनका मतलब अगर बिजनेस है तो बिजनेस डाउनफॉल हो रहा है, करियर डिस्ट्रॉय, और जैसे कि इनको कोई बड़ी बीमारी ने पकड़ लिया है, इनको ऐसे ऐसे मतलब इतने नगे, इतने नेगेटिव ड्रीम्स आने लगे हैं ना, और जो कि ये कनेक्ट करते हैं आपके साथ कि आपके साथ बुरा किया, आपके साथ इनजस्टिस किया, जिस वजह से अब इनके साथ यही होगा, ठीक है। इसी वजह से यहाँ से भाग रहे हैं कि कुछ गलत, इतना बुरा अगर मेरे साथ होगा तो फिर मैं जीकर ही क्या करूंगा, ठीक है। इसी वजह से इनके दिल में नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, मरने का दिल कर रहा है इस पर्सन का, सुसाइड करने का दिल कर रहा है, क्योंकि ये जो भी जो भी ड्रीम्स इनको बार बार डरा रहे हैं, इन ड्रीम्स का ये सच में सामना नहीं कर सकते, या तो ऐसी पनिशमेंट ये भुगत नहीं सकते, ठीक है। ये इनके बस की बात नहीं है, इतना इनके अंदर जैसे कि ये इनके बस की बात नहीं है और इतना इनके अंदर स्ट्रेंथ भी नहीं है कि इतने नेगेटिव energies को ये पर्सन फेस कर पाए, ठीक है। हो सकता है कि आपको ऐसा बोलते भी है, अपना डर बताते भी है, डर मतलब कि इनकी बातों से आपको ये फील होता है कि ये पर्सन आपको खोना नहीं चाहते, लेकिन इस वक्त जो भी कंडीशन है उस इस उस कंडीशन को वो चेंज भी नहीं करना चाहते। जैसे कि दिल से चाहते कि जैसी भी सिचुएशन है वैसी सिचुएशन में आप इस पर्सन को स्वीकार करो, ऐसा दिल से आपको प्रे भी कर रहे हैं, ठीक है। और फ्यूचर का प्रोमिसेस भी है कि ये चेंज करेंगे, ये चेंज करेंगे सिचुएशन को, ठीक है। लेकिन आपका क्या है, नहीं, जैसे मैंने बोला जा, अगर कुछ करना है तो अभी कर, ठीक है। और करंट में आप इनको खुद ही कह रहे हो कि अगर ये पर्सन सेल्फिश है ना तो अब आपको भी सेल्फिश बनना है, अब आपको भी अपने बारे में सोचना है, और जैसे कि आपके लिए जो अच्छा है आप वही करोगे, ठीक है। तो करंट में आपको ये पर्सन जो कि अपने लिए सही नहीं लग रहे हैं, जिस वजह से आप इस पर्सन को अपनी जिंदगी से निकाल कर फेंकना चाहते हो और ऐसा बात आप इनको बोलकर भी दिखाते हो, ठीक है। और जैसे ही आप ऐसा कुछ करते हो तो ये पर्सन का पजेसिवनेस आपके लिए बढ़ जाता है, आपको ये कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, आपको जैसे कि प्रूफ करने की कोशिश करते हैं कि नहीं आप ऐसे नहीं जा सकते, ठीक है। ये पर्सन आपके लिए बहुत ऑब्सेस्ड है और ये आपको जैसे कि इनकी बातों से प्यार कम और फिजिकल लस्ट ज्यादा फील होती है, ठीक है। अगर आप इनको मूव ऑन करने के बारे में बोलो ना तो ये पर्सन की बात तो मतलब बहुत ज्यादा गुस्सा इनकी तरफ से आपको फील होगा, होता होगा। कल या परसों भी ऐसा कुछ हुआ है और ये पर्सन इस वक्त भी सोच रहे हैं, अगर आपने अगर आपने इनको बोल दिया है ना कि कोई बात नहीं, अब ये जहां पर है वहीं पे रह ले और आप अपनी जिंदगी में आगे बढ़ रहे हो, तो फिर इनकी तरफ से आपको ऐसे ऐसे मैसेजेस आएंगे कि बस रे बस, ठीक है, जिसमें आपको गुस्सा, गालियां, ठीक है, जैसे कि आपकी बहुत ज्यादा डिसरिस्पेक्ट, और अगर आप लड़की हो तो आपको मतलब होता है ना एकदम निचले लेवल की गालियां देना, आपको इनकी बातों से आपको अपने लिए पजेसिवनेस फील होगा, ठीक है, कि देखो ये पर्सन आपके लिए कितना पागल है। इनका पागलपन तो आपके लिए क्लियर है, आपको जैसे कि कंट्रोल कर कर रखना चाहते हैं कहीं पे, अगर इनके बस में है तो आपको किसी पिंजरे में कैद कर कर रख देंगे और आपको किसी और की तरफ देखने भी नहीं देंगे। बस ये कर, बस ये ऐसा कर नहीं पाते, इनके दिमाग में ऐसा ही थॉट्स है कि अगर आप कह रहे हो इनको छोड़ना, आपको ऐसे पकड़कर किसी पिंजरे में बंद करके लॉक लगाकर वो चाबी भी समंदर में फेंक देंगे, लेकिन आपको किसी और की तरफ जाने नहीं देंगे। इनको इतना गुस्सा आता है जब आप इनको मूव ऑन के बारे में बात करते हो, ठीक है। ये पर्सन आपके लिए बहुत पॉजिटिव है, बहुत ऑब्सेस्ड है और सबसे ज्यादा इनको बहुत लॉस्ट है फिजिकल, ठीक है, बहुत आपका अट्रैक्शन फिजिकली ज्यादा है, ठीक है। तो ये अपनी नीड सिर्फ आप ही से कंप्लीट करा सकते हैं, कोई और इनको सेटिस्फाइड नहीं कर सकता, जिस वजह से ये पर्सन आपको मूव ऑन नहीं होने देंगे, ठीक है। आप मूव ऑन करने की कोशिश करो, ये पर्सन जाने ही नहीं देंगे आपको। आपकी ब्यूटी के दीवाने आपके लिए बहुत पागल है और आपके साथ बहुत ज्यादा एनर्जेटिक फील भी करते हैं, ठीक है। ये पर्सन सिर्फ आपसे बात करेंगे तब इनको खुशी महसूस होती है, ठीक है। I am so happy today, अगर ये ये कर पाए ना जैसे इनके दिमाग में चल रहा है, तो उससे ज्यादा खुशी का दिन इनके लिए कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। जैसे कि आप इनकी बात मानो, ये, ये जैसा बोल रहे हैं वैसे आप करो, ठीक है, और इनके इशारों पे ये जैसा बोलेंगे वैसे अगर आप हर एक बात मानते जाते हो और इनको सपोर्ट करते हो तो उससे ज्यादा खुशी का दिन इस पर्सन के लिए कोई नहीं होगा। ये करंट में यही सोच रहे हैं, ठीक है। तो इस वक्त आपके पर्सन के energies यही है, आपको खोने से डर, खुद को जैसे कि जान देने का दिल करना, आपको रोक कर रखना है, आपको बंद कर कर रखना है, आपको किसी और का होने ही नहीं देना है, भले ही किसी और के हो चुके हैं लेकिन आपके ऊपर सिर्फ इन्हीं का हक है, ठीक है।
ये इनका current feelings है और आपको ये कुछ प्रूफ नहीं करना चाहते करंट में, क्योंकि ये प्रूफ करके थक चुके हैं ऐसा इनको लगता है, ठीक है। इन्होंने आपको बहुत प्यार फील कराया लेकिन आपने इनके प्यार पे भरोसा नहीं किया है, तो आप ये कुछ प्रूफ नहीं करना चाहते, ठीक है। और अगर आपका गुस्सा भी इस पर्सन को लेकर बहुत बढ़ चुका है तो ये कर ही क्या सकते हैं आपका फिर, ठीक है। आपके अंदर भी बहुत ईगो है, आपके अंदर भी जो कि कंट्रोलिंग इश्यूज है, आप भी इस पर्सन को कंट्रोल मतलब अपने कंट्रोल में रखना चाहते हो, ठीक है। या तो ये कंप्लीट आपके बन जाए या तो जहां पर ये उसके रहे, फिर ये आपको तंग ना करे, फिर ये आपको रोकने की कोशिश ना करे। आपको ना तो ये जाने देते और ना ही अपनाते हैं, आपको इस तरह से आपके पर्सन ने कर कर रखा है। यहाँ पर नंबर 2 3 4 6 5 9 आपके आपके पर्सन का बर्थ डेट हो सकता है। नंबर 30 भी 4 4 4 6 6 6 आपको एंजल नंबर दिख रहा होगा। एरिलियो सजिटेरियस मेष सिंह धनु राशि, जेमिनी लिब्रा एक्वेरियस मिथुन तुला कुंभ राशि, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसेस कर्क वृश्चिक मीन राशि के आप, आपके पर्सन हो सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके पर्सन की इस वक्त की फीलिंग्स है। ट्रू मैसेज दीजिए यूनिवर्स। इस वक्त मेरे व्यूअर्स क्या फील कर रहे हैं इनके पार्टनर के लिए, पार्टनर के लिए क्या फील कर रहे हैं मेरे व्यूअर्स, इनके पार्टनर के लिए क्या फील कर रहे हैं। आपको रन फॉर योर लाइफ, आपको इस पर्सन के साथ कोई फ्यूचर नहीं दिखाई देता है और आपको इस पर्सन को छोड़ना है, ठीक है। बस इतना है कि आप मूव ऑन नहीं कर पा रहे हो, इस पर्सन को छोड़ना आपके लिए मुश्किल हो रहा है। अगर आप इनको छोड़ने के बारे में सोचते हो तो आपको बहुत रोना आता है, बहुत बुरा लगता है, और जैसे कि किसी और के साथ मतलब वो खुशी नहीं मिलेगी, जैसे कि आपके पर्सन भी आपके बिना खुश नहीं है, आप भी इनके बिना खुश नहीं हो, लेकिन अगर कोई फ्यूचर नहीं है तो आप इस पर्सन से अब भागना चाहते हो, ठीक है। बहुत बुरा लगता है। हो सकता है कि आप कल रात भी रोए हो और नियर फ्यूचर भी कुछ रातों तक आप रोओगे, लेकिन अगर ये आपको नहीं अपनाएंगे कंप्लीट तो आप इस पर्सन को अब इस वक्त छोड़ना चाहते हो, ठीक है। यस, आप अपने आप को अपने काम में बिजी रखोगे और इनको जैसे कि अब इनकी जिंदगी से जा रहे हो आप, इस तरह से energies आपकी है, क्योंकि ये पर्सन की तरफ से आपको क्लैरिटी नहीं मिल रही है तो आप करोगे क्या। तो फीलिंग्स आपके ऐसे है कि अब मुझे ये रिश्ता नहीं चाहिए, ठीक है। तो मैसेज दीजिए यूनिवर्स, इनके पर्सन इस वक्त इनसे क्या बात करना चाहते हैं, इनके पर्सन इस वक्त इनसे क्या बात करना चाहते हैं, इनके पर्सन इस वक्त इनसे क्या बात करना चाहते हैं, ये आपको कहना चाहते हैं। आप जैसे कि यहाँ पे देखो, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला है कि आपको लगता है कि ये पर्सन बहुत सेल्फिश है और आपके पर्सन को लगता है कि आप बहुत सेल्फिश हो। तो यहाँ पे आपको कहना चाहते हैं कि ना आप सेल्फिश हो ना ये सेल्फिश है, यहाँ पे आप दोनों का प्यार है जो कि आप दोनों को एक दूसरे को खोने से जो डर लगता है और उस डर की वजह से आप दोनों एक दूसरे को सेल्फिश कह रहे हो, ठीक है। आपको लगता है कि ये सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं और इनको लगता है कि आप सिर्फ अपने बारे में सोचते हो। अगर आपका प्यार अनकंडीशनल है तो फिर अनकंडीशनल लव में आप इतने कंडीशंस क्यों डाल रहे हो, क्यों आपको ये मतलब क्यों आपको ये करंट सिचुएशन इतनी डिफिकल्ट लग रही है? अगर सिर्फ प्यार है तो आप सिर्फ प्यार देखो ना, और अगर सिर्फ प्यार को देखोगे और ऑब्स्टेकल्स मतलब कि इनके रिलेटिव्स या थर्ड पार्टीज, अगर उनको आप साइड में रख देते हो और जो भी आपकी जिद है जैसे कि कमिटमेंट चाहिए, शादी करनी है या आपको कंप्लीट अपना है, अगर ऐसी जो भी जिद है अगर आप ये छोड़ देते हो तो आसान है आप दोनों को एक दूसरे से मिलना, रिश्ते में जाना। इनको ऐसा लगता है कि आप ऐसे क्यों नहीं सोचते हो, ठीक है, भले हमेशा के लिए नहीं लेकिन कुछ टाइम के लिए तो आप ऐसा सोच सकते हो जिससे कि आप दोनों अच्छा फील कर पाओ, रिलैक्स फील कर पाओ और जो ऑब्स्टेकल्स आपके करंट में रिश्ते में है वो हटने के लिए भी रास्ते बन जाए, ठीक है। तो इस तरह से जिद करके कोई फायदा नहीं है, ऐसा इनको लगता है। आपको करंट में ऐसा कह रहे हैं कि मत करो ऐसे ब्लेम, इनको थोड़ा सा सपोर्ट करो, ठीक है। अब हम यहाँ से कुछ मैसेज देख लेते हैं पहले, बाद में हम देखेंगे नियर फ्यूचर आपके रिश्ते में क्या हो सकता है, ठीक है। तो मैसेज दीजिए यूनिवर्स, इस वक्त मेरे व्यूअर्स के लिए कुछ मैसेजेस क्या जानना जरूरी है इनको, इस वक्त मेरे व्यूअर्स को क्या जानना जरूरी है, इस वक्त इनके पर्सन इनसे क्या कहना चाहते हैं, देखते क्या निकल के आता है आपके। ओके, देखते क्या निकल के आता है, इस वक्त आपको क्या जानना जरूरी है, ठीक है। जो भी निकले आपसे रेजोनेट जरूर होंगे, ठीक है। तो पेट दर्द होता है जब तेरी याद आती है, इनकी कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। इनको जैसे कि लगने लगता है कि पता नहीं मुझे क्या हुआ है, आपको आपको जब जब भी मिस करने लगते हैं, इनको इनकी हेल्थ खराब हो चुकी है ऐसा लगता है, इनको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत महसूस होती है, इनको जैसे कि एक जगह पे बैठे रहते हैं ना, वहां से हिलने का भी दिल नहीं करता, तकलीफ होती है इनको, पेट दर्द होता है इनको बहुत ज्यादा, ठीक है। बॉडी में कुछ भी ताकत नहीं रहती जब ये आपको याद करना स्टार्ट करते हैं, जैसे कि ट्वेंटी फोर सेवन आपके बारे में सोचते हैं और ये हमेशा जब जब और ट्वेंटी फोर सेवन आपके बारे में सोचते रहते हैं और फिर डीमोटिवेट हो जाते हैं और इनको लगता है कि मेरी हेल्थ खराब है, ठीक है। New love attracted to you, yes, आपको जैसे मैंने बोला अगर आप अपने पर्सन को यहाँ पर भी आप देख पाओगे, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि इस रिश्ते से जाना है आपके पर्सन को आप ऐसे बोल रहे हो, ठीक है, और आपके पर्सन आपको रोकना चाहते हैं क्योंकि इनको भी ऐसा लग रहा है आपकी लाइफ में अब कोई आ रहा है, ठीक है, और आपको भी पता है कि कोई है जो आपको पसंद करने लगा है और शायद आपका भी दिल अब किसी और की तरफ जाने को कर रहा है, ठीक है। New love attracted to you, आपकी तरफ अब न्यू लव आ रहा है, वो बहुत जल्दी एंटर करेगा आपकी लाइफ में। Long term satisfaction you fulfil me, लेकिन आपके पर्सन आपको इतने आसानी से जाने नहीं देंगे क्योंकि आप अपने पर्सन का लॉन्ग टर्म सेटिस्फैक्शन हो, आप इस पर्सन को फुलफिल करते हो, आप इनकी हर इच्छा कंप्लीट करते हो, ये जैसा चाहे वैसे आप करते हो, कुछ भी हो, कुछ भी, ठीक है, आप इनकी मर्जी से चलते हो और इनके लिए जीते हो, इनके लिए मरते हो, ये इनको अच्छे से पता है। और आपकी ये एनर्जीज आपके पर्सन को बहुत अच्छी लगती है, ठीक है, आपकी इसी एनर्जीज के लिए आपके पर्सन इस वक्त तरस रहे हैं और ये आपको इसी वजह से अपना बनाकर रखना चाहते हैं, आपको जाने नहीं देना चाहते, ठीक है।
चैरिटी, आप थोड़ा बहुत चैरिटी कर लिया करो जिससे कि आपके लिए कुछ अच्छे रास्ते बन जाए, आपके पर्सन के लिए कुछ अच्छे रास्ते बन जाए। साइकेट्रिस्ट नीड, आपके पर्सन को करंट में हो सकता है कि मेंटालिटी इनकी बहुत डिस्टर्ब है, साइकेट्रिस्ट के पास जा रहे हैं, और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मेरी मेंटालिटी डिस्टर्ब है, मुझे नींद नहीं आती, मैं डिप्रेस रहती हूँ, मैं रात रात भर जागती हूँ, मुझे जो कि मतलब कितना भी काम करूँ लेकिन फिर भी मैं नहीं थकती, मुझे नींद ही नहीं आती, अगर आपकी ऐसी कुछ हालत है ना तो आपको साइकेट्रिस्ट के पास जाने की जरूरत है, ठीक है। वो आपको हंड्रेड परसेंट ठीक करेंगे। ही इज मैड, ये पर्सन आपके लिए पागल है, ठीक है। प्रॉस्पेरिटी, आपके इस रिश्ते में आपको डेफिनेटली प्रॉस्पेरिटी मिलेगी। ये पर्सन आपको करंट में रूड बिहेवियर अगर दे रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि ये सच में रूड पर्सन है, ठीक है। ये जानबूझकर आपको रूड पर्सन बनकर दिखा रहे हैं। नॉट रियूनियन, अगर आपको लग रहा है कि आपका रियूनियन नहीं है, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपना माइंडसेट चेंज करो तो रियूनियन हो जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस रिश्ते से मूव ऑन करना चाहते हैं और जिसी वजह से मतलब कि आपने दिल ने, आपके दिल ने मान लिया है कि इस रिश्ते में आप शायद आपका रियूनियन नहीं होगा, ठीक है। तो मूव ऑन का ख्याल आ रहा है आपके दिल में तो फिर रियूनियन का पॉसिबिलिटीज कम है। तो अब हम देखते हैं, तो अब हम देखते हैं कि आपके रिश्ते में नियर फ्यूचर क्या हो सकता है। ट्रू मैसेज दीजिए यूनिवर्स, इनके इस रिश्ते में नियर फ्यूचर क्या हो सकता है, इनके इस रिश्ते में, इनके इस रिश्ते में नियर फ्यूचर क्या हो सकता है, इस रिश्ते में नियर फ्यूचर क्या हो सकता है, नियर फ्यूचर। वाओ, भले आप कितना भी मूव ऑन करने के बारे में सोचो, ठीक है, ये थॉट्स आपके दिमाग से दिल से चला जाएगा और आप दोनों का रियूनियन होने वाला है। नियर फ्यूचर आप लोग रोमांटिक टाइम स्पेंड कर रहे हो, कहीं पे जा रहे हो, कोई ट्रिप, कोई जैसे कि लॉन्ग ड्राइव पे जा सकते हो, ठीक है। आपके पर्सन आपको मना ही लेंगे, ठीक है, या आपके साथ फ्लर्टियस बिहेवियर करेंगे, आपको अपना प्यार प्रूफ करेंगे, आपके लिए बहुत ज्यादा जैसे कि तरस आपके लिए बहुत ज्यादा ऐसे पागलपन दिखाएंगे, ठीक है। आप में से बहुत सारे लोगों का अगले तीन हफ्तों के अंदर रियूनियन है और रोमांटिक टाइम आप दोनों स्पेंड कर रहे हो। आप में से बहुत सारे लोगों का फिजिकल हो रहा है, ठीक है, लॉन्ग ड्राइव भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो करंट में जो भी energies है, फ्यूचर में आपका हंड्रेड परसेंट रियूनियन है, ठीक है। तो हम देखते हैं एंजल गाइडेंस आपके लिए क्या है। ट्रू मैसेज दीजिए यूनिवर्स। ये जो भी energies आई है, ऐसी energies में मेरी व्यूअर्स के लिए एंजल गाइडेंस क्या है, मेरी व्यूअर्स के लिए एंजल गाइडेंस इस वक्त क्या है, इस वक्त इनको क्या जानना जरूरी है। वाह, आप देखो यहाँ पे भी सिक्स ऑफ वैंड्स आया है। एंजल्स आपको करंट में कह रहे हैं कि आपके पर्सन आपसे बहुत प्यार करते हैं, भले वो आपको नहीं बताते हैं, लेकिन ये बहुत जल्दी बताएंगे या आपको आकर के पास रियूनियन का ऑफर लेकर आ रहे हैं, शादी का ऑफर लेकर आ रहे हैं, ठीक है। बहुत जल्दी ये सब कुछ होगा, बस आप कंफ्यूज मत रहो, ठीक है। आप अपने कंफ्यूजन को हटा लो। अगर आपको लगता है कि आपके पर्सन बैलेंस नहीं कर पाएंगे तो इस थॉट्स को चेंज करो, ठीक है, क्योंकि आपके पर्सन बैलेंस भी करेंगे और ये आपको अपनाएंगे भी, ठीक है। ये एंजल गाइडेंस में आया है।
तो यस, यही है रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।